Welcome back, मैं मोहम्मद। आज की इस वीडियो में हम Excel में data entry कैसे करें ये कवर करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस कीजिए। सब्सक्राइब के बटन के बाजू में जो बेल आइकॉन है उसको प्रेस करके ऑल का जो ऑप्शन है, ऑल नोटिफिकेशन का, उसको प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जो भी नई वीडियो अपलोड करूँ वो आपको वक्त पे मिले। आज की इस वीडियो में हम Excel में data entry कैसे करते हैं वो सीखेंगे। यहाँ पर जैसे कि ये कुछ टॉप फ्रीलांसर वेबसाइट्स है, जैसे कि upwork, fiverr, freelancer dot com, Guru, people per hour, urban pro, listverse, content writers dot com. ये वेबसाइट जो है data entry का वर्क जो है उसके लिए फ्रीलांसर हायर करते हैं। अगर आप इनकी जो कंडीशंस होती है वो फुलफिल कर सकते हैं तो आप यहाँ से वर्क लेके घर बैठे एक अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं। जैसे कि आपने थंबनेल में देखा, एक लाख रुपए per month by Excel data entry. तो अभी हम ऐसा एज्यूम करते हैं कि आपको किसी स्कूल का data entry का वर्क मिला है, वहाँ स्टूडेंट के जो मार्क्स होते हैं उसको आपको Excel में फीड करना है। तो अभी हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे, एकदम शुरुआत से बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको बता दूंगा, जो नए लोग जो आज मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो सबसे पहले सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दे, और बेल आइकॉन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन का जो ऑप्शन होता है उसको सिलेक्ट कर ले, ताकि जो भी मैं नई वीडियो बनाऊं उसका आपको नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। साथ ही में आपके जो फ्रेंड्स होंगे जो कि बेरोजगार होंगे, जिनको उस जॉब की ज़रूरत है, उनके साथ भी ये शेयर, अ, जो है ये वीडियो शेयर करें। साथ ही में आप भी इसी वीडियो को जो है वीडियो देखते समय ही लाइक कर दे, कहीं ऐसा ना हो कि बाद में आप भूल जाए। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो हम यहाँ पर जैसे कि ये स्कूल का हमको डेटा बनाना है तो रोल नंबर से ये स्टार्ट होगा। रोल नंबर, उसके बाद नेम, मतलब कि स्टूडेंट का नाम होगा यहाँ पे, उसके बाद में क्लास, क्लास के बाद में यहाँ पर हम कुछ सब्जेक्ट ले लेंगे, जैसे कि इंग्लिश, हिंदी, उसके बाद साइंस, साइंस के बाद में मैथ, और यहाँ पर हम इसका टोटल चाहिए हमको, मतलब कि मार्क्स का, ठीक है। तो अभी ये जो है ये हेडिंग रहेगा, मतलब हेडर जिसको हम कहते हैं। तो हम इसको थोड़ा सा जो है फॉर्मेट कर लेंगे, जैसे कि बोल्ड कर लेंगे, उसके बाद थोड़ा सा इसमें कलरिंग भी कर लेंगे, इसको जो है बॉर्डर भी दे देंगे। साथ ही में ये शीट वन पर हम सिर्फ टाइप करेंगे और हमारा डेटा जो है ये शीट टू पर जो है सेव होना चाहिए। उसकी एक ट्रिक मैं यहाँ पर आज आपके साथ शेयर करूंगा। तो हम ऐसा करते हैं, यहाँ पर इसको थोड़ा सा ये कर लेते हैं, बढ़ा लेते हैं नेम को, उसी तरह यहाँ पर भी बढ़ा लेते हैं, ठीक है। अभी हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक एंट्री कर लेते हैं। रोल नंबर वन, नाम रहेगा Manoj, marks sorry class tenth. अभी यहाँ पर हम मार्क्स डाल लेंगे sixty nine, seventy eight, seventy one, eighty seven. अभी यहाँ पर हमको टोटल चाहिए। अभी Excel के अंदर में मैक्रो नाम की एक चीज़ है, एक मतलब कि फंक्शन है। फंक्शन मतलब कि वो आपकी स्टेप्स को रिकॉर्ड करता है और जब भी आप चाहे उस स्टेप्स को वो रिपीट करता है। तो हम पहले सबसे पहले उसके लिए हमको मैक्रो रिकॉर्ड करना होगा। यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर लास्ट में व्यू, ये रिबन है, व्यू के अंदर में लास्ट में आता है मैक्रो। मैक्रो में यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। व्यू मैक्रो मतलब जो ऑलरेडी बने हैं वो, रिकॉर्ड मैक्रो मतलब कि नया मैक्रो रिकॉर्ड करने के लिए, तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम इसका नाम देंगे मैक्रो थ्री बता रहा है, लेकिन हम यहाँ पर इसको नाम देंगे सेव थ्री। यहाँ पर जो है ये शॉर्टकट की मांग रहा है, तो हम ऐसा करते हैं, यहाँ पर शॉर्टकट की इसको दे देते हैं कंट्रोल आई। वैसा ये कंट्रोल और शिफ्ट आ गया है। जैसे कि आप जानते हैं कि कंट्रोल आई मतलब कोई भी डेटा अगर हम सिलेक्ट करते हैं कोई, तो उसको इटैलिक करने के लिए कंट्रोल आई यूज किया जाता है। तो इस तरह से अगर कोई शॉर्टकट की आता है आपका, तो Excel क्या करता है, उसमें उसके साथ में आपको शिफ्ट जोड़ देता है। जैसे कि अभी यहाँ देख लीजिए, control plus shift plus I, मतलब ये हो गया हमारे, ये जो हम रिकॉर्ड करेंगे मैक्रो उसका शॉर्ट फॉर्म। यहाँ कुछ डिस्क्रिप्शन आप दे दीजिए और यहाँ पर तीन ऑप्शन है, जैसे कि पर्सनल मैक्रो वर्कबुक, ये जो रहेगा, ये अगर ये फर्स्ट टाइप को हम सिलेक्ट करके इसको ओके करते हैं तो ये मैक्रो हर वर्कबुक में वर्क करेगा। दिस वर्कबुक सिलेक्ट करते हैं तो सिर्फ इसी में करेगा। तो हम ये फर्स्ट वाला सिलेक्ट करते हैं और इसको ओके करते हैं। अभी यहाँ पर हमको स्टेप क्या करना है, अभी स्टार्ट तो हो गया है। अभी सबसे पहले हमको यहाँ पर क्लिक करना है, उसके बाद फार्मूला में जाना है और ऑटो सम पर जो है उस पर क्लिक करना है। मतलब ये क्या करेगा, जहां तक न्यूमरिक फील्ड है इंग्लिश से लेके मैथ तक, उसका टोटल आपको करके देगा। ये हो गया टोटल। इसके बाद का एक्शन रहेगा हमारा कि हम जो है पूरा टू नंबर का जो रो है उसको सिलेक्ट करेंगे और राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद कट का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे। पेज सॉरी शीट टू पर जाएँगे। उसके बाद यहाँ पर जो सेकंड रो है उसको सिलेक्ट करेंगे पूरी और यहाँ पर राइट क्लिक करके इंसर्ट कट सेल्स इस पर सिलेक्ट करेंगे। तो ये देख लीजिए ये आ गया है। और अभी हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर क्लिक करके हम जाएँगे शीट वन पर और यहाँ क्लिक करेंगे। और इसके बाद यहाँ पर हमको जो है ये माइक्रो को स्टॉप करना है। यहाँ पे रिकॉर्डिंग जो स्टार्ट की थी ये हो गया है स्टॉप। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर दूसरी एंट्री करके देखेंगे। टू नाम रहेगा विवेक, क्लास टेन। अभी यहाँ पर हम मार्क डाल लेते हैं। हाँ, अभी यहाँ पर हम क्या करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट आई, ये देख लीजिए ये हमारा मैक्रो का शॉर्ट शॉर्टकट की था। यहाँ देख लीजिए ये विवेक जो है दो नंबर पर आ गया है, उसका पूरा डिटेल भी आ गया है यहाँ पे। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक एंट्री और करेंगे, विवेक क्लास टेन मार्क यहाँ पर ले लेंगे। और अभी यहाँ पर हम क्या करेंगे, दोबारा से कंट्रोल शिफ्ट और आई प्रेस करेंगे। ये देख लीजिए ये जो है दोबारा से विवेक का एंट्री हो चुका है। अभी सपोज अभी ये शॉर्टकट की याद नहीं रहता है बहुत से लोगों को, तो हम यहाँ पर एक काम और कर सकते हैं कि यहाँ पर हम बटन दे देंगे। जैसे कि इंसर्ट में जाएँगे, इंसर्ट के अंदर में शेप नाम का जो ऑप्शन होता है उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से रेक्टेंगल लेंगे और ये सेकंड रो में यहाँ पर ये एक रेक्टेंगल यहाँ पर ड्रॉ करेंगे और उसको यहाँ पर जो है ये ये क-, मतलब कि ड्रॉ करने के बाद उस पर राइट क्लिक करके एडिट टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम टाइप करेंगे सेव। उसके बाद में इंटर नीचे क्लिक कर देंगे कोई भी रो में। अभी हमको क्या करना है, हमारा ये जो मैक्रो है इसको इस बटन पे हमको असाइन करना है। तो हम इस पर राइट क्लिक करेंगे इस पर, ये ऑब्जेक्ट पर। उसके बाद यहाँ पर असाइन मैक्रो करके एक ऑप्शन है, ये देख लीजिए नीचे से थर्ड नंबर का, उसको सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमको जो है जितने भी हमारे मैक्रो सेव है इस शीट पे वो यहाँ पर दिख रहा है। देख लीजिए हमने लास्ट वाला मतलब सेव थ्री नाम का जो था वो हमने बनाया था अभी, उसको सिलेक्ट करेंगे और इसको ओके करेंगे और ये अभी जो हो गया है असाइन हो गया। अभी हम यहाँ पर इसको नीचे इसलिए ले रहे हैं बटन को क्योंकि हम जो है हमारे मैक्रो में हम टू नंबर का पूरा रो कट करके इधर जाकर सेकंड शीट पर जो है उसको पेस्ट करते हैं, राइट। तो अभी हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम दूसरा एंट्री करेंगे, जैसे कि फोर्थ, यहाँ पर नाम रहेगा विनोद, उसके बाद में क्लास टेन, मार्क जो रहेंगे जैसे कि अभी मार्क डाल लेते हैं, अभी हम क्या करेंगे, हमको अब ये मैक्रो रन करना है तो हम इस पर बटन पर सेव पर क्लिक करेंगे। ये देख लीजिए अभी ये जो डेटा है ये यहाँ पर जा चुका है, ये देख लीजिए। तो इस तरह से ये मैक्रो जो है ये एक्सेल में काम करता है। अभी हम कुछ चीज़ें जो है यहाँ पर डेटा मैनेजमेंट के हिसाब से वो कुछ टिप्स बताना चाहूँगा। जैसे कि अभी यहाँ पर क्या हो रहा है, ये असेंडिंग सॉरी डिसेंडिंग हो रहा है, मतलब जो बड़ा रोल नंबर है वो ऊपर आ रहा है। तो हम इसके लिए सिंपल एक ट्रिक है, इसको सिलेक्ट करना है, पूरे रो को एक साथ सिलेक्ट करना है ताकि आपका जो डेटा है वो मिसमैच ना हो। उसके बाद हमको डेटा में जाना है, डेटा में जाने के बाद सॉर्ट में जाना है, सॉर्ट में जाने के बाद यहाँ सॉर्ट बाय में जाके रोल नंबर सिलेक्ट करेंगे, सॉर्ट ऑन वैल्यू यहाँ पर बाय डिफॉल्ट रहता है। और यहाँ पर तीन ऑप्शन होते हैं, smallest to largest, largest to smallest और कस्टम लिस्ट, मतलब आप चाहे उस तरह से। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट करेंगे, ओके प्रेस करेंगे। ये देख लीजिए आपका डेटा जो है ये अभी असेंडिंग हो गया है बाय रोल नंबर, मतलब एक नंबर का जो रोल नंबर है वो ऊपर रहेगा। अभी हम सपोज हम ऐसा समझते हैं कि आपके पास ये डेटा बहुत हो गया है अभी, राइट, मत, बहुत मतलब कि बहुत ज़्यादा मतलब इसमें बल्क में अभी ये डेटा आपके पास में है और डेटा मैनेज किस तरह से किया जाता है अभी हम वो कुछ ट्रिक्स आपको बताना चाहूँगा। तो अभी हम क्या करते हैं, पहले इसको डेटा को यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, मतलब यहाँ पर जो है आपको सिर्फ बताने के लिए और कुछ भी नहीं। अभी यहाँ पर जो है ये पाँच नंबर है आपके पास में, हम इसको कंट्रोल के साथ में ड्रैग करेंगे, मतलब वो आगे का जो नंबर है वो कंटिन्यू लेता जाएगा, राइट। ये देख लीजिए ये आगे का नंबर कंटिन्यू ले लिया है इसने। अभी सबसे पहली बात, अभी सपोज अभी यहाँ पर आपने देखा होगा कि दो नंबर जो है रोल नंबर टू ये रिपीट हुआ है। अगर हमको इस तरह से कोई डेटा नहीं चाहिए रिपीटेड, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, पूरा डेटा को सिलेक्ट करेंगे, राइट। वैसा तो मतलब ये रोल नंबर तो यूनिक होता है, राइट, तो हम रोल नंबर से ही इसको ये करेंगे, मतलब कि जो इसमें का डुप्लीकेट है उसको रिमूव करेंगे। पूरा डेटा सेट को सिलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद डेटा के अंदर में रिमूव डुप्लीकेट करके एक ऑप्शन है, उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन आता है सिलेक्ट ऑल, तो ये ऑलरेडी सिलेक्ट है हमारा। उसके बाद हम इसको ओके कर देंगे, नो डुप्लीकेट फाउंड। ये क्यों हुआ? क्योंकि ये हमने पूरा डेटा सिलेक्ट किया था यहाँ पर, राइट। अभी हम क्या करेंगे, सपोज अभी हम सिर्फ इसको सिलेक्ट करते हैं एक कॉलम को और रिमूव डुप्लीकेट पर क्लिक करते हैं और continue with current selection remove duplicates और इसको ओके करते हैं। तो ये देख लीजिए एक डुप्लीकेट जो है मतलब कि दो नंबर का वो रिमूव हो गया है, राइट। तो इस तरह से मतलब जो है डुप्लीकेट जो आता है उसको हम मैनेज कर सकते हैं। अभी एक बात और, सपोज अभी ये बल्क में आपके पास डेटा आ गया है और डेटा में क्या होता है कई बार एक्सेल शीट में कि अब बीच में कुछ रोज जो है वो ब्लैंक्स रह जाती है, तो ऐसी स्थिति में अभी ये कम है डेटा तो कोई बात नहीं, आप इजीली इसको रिमूव कर लेंगे। लेकिन अगर डेटा ज़्यादा हो तो ये रिमूव करना एक बहुत बड़ा टास्क बन जाता है। तो उसका भी एक ट्रिक्स मैं आपको शॉर्टकट बताऊंगा कि अगर ऐसा कुछ होता है तो आपको क्या करना है। ऐसी स्थिति में आपको सबसे पहले आपका पूरा डेटा सिलेक्ट कर लेना है, पूरा रेंज जितना आपका डेटा है। उसके बाद कंट्रोल जी करना है आपको। कंट्रोल जी मतलब गो टू करके यहाँ पर एक ये मैसेज बॉक्स आएगा, यहाँ पर स्पेशल करके एक ऑप्शन आ रहा है, उसको आप सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद ये स्पेशल में आ गया है। यहाँ पर अभी कुछ ऑप्शंस होते हैं, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, ब्लैंक को सिलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे। मतलब अभी ये क्या हो गया है, जितनी भी हमारी ब्लैंक रोज है वो सिलेक्ट हो गई है। और अभी ये रो को हमको अगर डिलीट करना है तो हम कंट्रोल और माइनस का बटन एक साथ प्रेस करेंगे, तो यहाँ पर हमको ऑप्शन आएगा डिलीट में जो आता है, अगर कोई रो हम डिलीट करते हैं तो जो ऑप्शन आता है ये सेम वही है, शिफ्ट सेल अप, मतलब यही सेल को ऊपर शिफ्ट करना है। ओके, ये देख लीजिए अभी जो है इस डेटा में कोई किस्म का ब्लैंक रो मौजूद नहीं है। अभी सपोज ये डेटा आपके पास में है और ये अभी वर्टिकल है, मतलब कि ऊपर रोल नंबर, नेम वगैरह ये हेडिंग है। अगर यही आपको अगर इस तरह से चाहिए वर्टिकल, मतलब कि हॉरिजॉन्टल चाहिए, तो उसका भी एक ट्रिक है हमारे पास में। इसको हम सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल सी, पूरा डेटा ऊपर से लेके नीचे तक जो रेंज है आपका। उसके बाद जहां पर आपको ये करना है, मतलब इसको हॉरिजॉन्टल करना है, हम वो सेल को सिलेक्ट करेंगे, वहां पर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद पेस्ट स्पेशल आएगा यहाँ पे। और एक बात और बता दूं, कंट्रोल सी मतलब कॉपी करने पर ही पेस्ट स्पेशल का ऑप्शन आएगा। अगर आप कंट्रोल एक्स करते हैं तो पेस्ट स्पेशल नहीं होगा। यहां आने के बाद अभी हम यहां पर क्या करेंगे, ये लास्ट में देख लीजिए ट्रांसपोज करके एक ऑप्शन है, हम इसको सिलेक्ट कर लेंगे और ओके कर देंगे। तो अभी ये देख लीजिए आपका ये जो डेटा जो है इस तरह से जो है शिफ्ट हो गया है पूरा डेटा आपका। तो इस तरह से ये टिप्स होती है, मतलब कि data entry किस तरह से किया जाता है, डेटा किस तरह से मैनेज किया जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी फिलहाल ये वीडियो मतलब कि वीडियो से बाहर निकलने से पहले ही आप इसको लाइक कर दें, और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे इस चैनल को तो सब्सक्राइब भी करें।
आज का वीडियो कैसा लगा ये मुझे नीचे कमेंट में बताएं। जिनको पसंद आया है वो लाइक कर दे, जिन्हें पसंद नहीं आया है वो अनलाइक भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। साथ ही में ये वीडियो आप आपके फ्रेंड के साथ शेयर करें जिन्हें ज़रूरत है उनके साथ, और नए लोग जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो आज ही सब्सक्राइब कर ले, और सब्सक्राइब के बटन के बाजू में बेल आइकॉन है उसको भी प्रेस कर दे, ताकि आने वाले हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। Thank you.